Hello guys, welcome back to my YouTube channel guys. तो आज हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से डुप्लीकेट डेटा को रिमूव कर सकते हैं इन libreoffice. तो बने रहिए इस वीडियो में, वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखें। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास एक डेटा है, यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पास टेन डेटा है। ओके, तो यहाँ पर अगर हम इसे जूम करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास ये डेटा है और कौन-कौन से डेटा डुप्लीकेट है ये भी हम दिखा देते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ये मनोज दो तीन चार, यहाँ मनोज डुप्लीकेट डेटास हैं। एंड यहाँ पर देख सकते हैं सागर, सागर दो डुप्लीकेट डेटा है। तो आपको हम दिखाते हैं किस तरीके से डुप्लीकेट डेटा को रिमूव कर सकते हैं। और दूसरा चीज़ बताएंगे, अगर डुप्लीकेट डेटा को रिमार्क करना चाहते हैं किस किस जगह वो डुप्लीकेट डेटा है तो वो सारी चीज़ें कैसे कर सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो को। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। सबसे पहले हम रिमार्क का बताएं किस तरीके से रिमार्क करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर ये देख सकते हैं कंडीशन दिखेगा। ओके, कंडीशन पे सबसे पहले वाले कंडीशन पे क्लिक कर देना है। और जैसे क्लिक करेंगे कुछ भी नहीं करना है आपको। यहाँ पर देख सकते हैं इज इक्वल टू है, यहाँ पर क्लिक करना है आपको। उसके बाद इज इज duplicate पे आपको क्लिक, क्लिक कर देना है। और यहाँ पर देख सकते हैं एसेंट है, तो इस पर आप देख सकते हैं ये इसी तरीके से जिस तरीके से राहुल दिख रहा है ये थोड़ा सा बोल्ड दिख जाएगा। ओके, अगर आप चाहते हैं एसेंट वन देखने से तो इस तरीके से दिख जाएगा। तो इस तरीके से रिमार्क कर सकते हैं। तो इसमें मल्टीपल स्टाइल है, आप उस तरीके से चूज कर सकते हैं जिस तरीके से आप चाहते हैं। ओके, तो यहाँ पर देख सकते हैं गुड दिया हुआ है। इस तरीके से यहाँ पर मल्टीपल चीज़ें हैं, तो यहाँ पर आप मल्टीपल चूज कर सकते हैं। ओके, आप अगर चाहते हैं कुछ खुद से बनाना तो यहाँ से खुद से बना भी सकते हैं। तो हम चाहते हैं कि ये वाला ज़्यादा बेटर। ओके, तो यहाँ पर सिंपली हमें क्या कर लेना है, यहाँ पर देख सकते हैं कि ये रेंज हमारा सेलेक्ट हो चुका है ऑटोमेटिक। उसके बाद सिंपली ओके पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे ओके पे क्लिक करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं डुप्लीकेट जितनी डेटा थी वो सारी चीज़ें सेलेक्ट हो चुकी हैं। तो इस तरीके से अगर आपके पास मल्टीपल डेटा है, यानी जितना भी बड़ा डेटा हो, उस तरीके से आप डुप्लीकेट फाइंड आउट कर सकते हैं। आपको विजिबल होगा, चाहे जितना भी डेटा हो उसमें आराम से आपको विजिबल हो जाएगा कि ये डुप्लीकेट डेटा है। ओके, तो सेकंड मेथड की अगर हम बात करते हैं कि किस तरीके से डुप्लीकेट डेटा को डिलीट ही कर दें, हम हमें फाइंड आउट ही नहीं करना, हमें डिलीट कर देना कि हमें सिर्फ यूनिक डेटा ही मिले। ओके, तो सबसे पहले हमें इस डेटा को सेलेक्ट कर लेना है। ओके, यहाँ पर देख सकते हैं इस डेटा को हमने सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर सिंपली क्या करना है, डेटा में जाना है और डेटा में यहाँ पर मोर फिल्टर्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। और जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ कुछ इस तरीके से दिखेगा, तो आपको स्टैंडर्ड फिल्टर पे क्लिक करना है। ओके, जैसे स्टैंडर्ड फिल्टर पे आप करेंगे क्लिक, यहाँ पे एक पॉपअप विंडो खुल के आ जाएगा स्टैंडर्ड फिल्टर के नाम से। ओके, तो इस पर सिंपली आपको क्या करना है, कॉलम ये है तो इसको आपको नन कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं नो डुप्लीकेशन, ठीक है, तो यहाँ पर चेक करना है आपको। उसके बाद यहाँ पर सिंपली क्या कर देना है, ओके।
जैसे ओके करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं आपके सारी डुप्लीकेट डेटा डिलीट हो जाएंगी ऑटोमेटिक। तो होप यू आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा गाइस। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कीजिए, फ्रेंडों को भी अपने शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।